Welcome to AJITKr. आज के इस वीडियो में हम लोग kilogram के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे, तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया गया है, 10 kg चीनी का दाम 400 रुपये है तो 200 ग्राम का दाम कितना होगा। यहाँ पर 10 kg चीनी का दाम दिया है 400 रुपये और हमें निकालना है कि 200 ग्राम चीनी का दाम कितना होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे। तो देखिए 10 kg चीनी का दाम यहाँ पर दिया हुआ है, कितना है, तो 10 kg चीनी का दाम है 400 रुपये, तो हम इसको यहाँ पर लिख लेंगे। और देखिए 200 ग्राम चीनी का दाम निकालना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें सबसे पहले 1 kg चीनी का दाम निकाल लेंगे। और 1 kg चीनी का दाम कैसे निकालेंगे, तो 1 kg चीनी का दाम निकालने के लिए 400 रुपये में हम 10 से भाग कर देंगे। तो ऊपर में लिखेंगे 400 और नीचे में लिख लेंगे 10 को, और इसके बाद इसे हम काटेंगे तो 0 से 0 कट जाएगा और यहाँ पर कितना बच जाएगा 40। तो देखिए यहाँ पर 1 kg चीनी का दाम हो जाएगा 40 रुपये। 1 kg का दाम कितना आ गया 40 रुपये। और देखिए यहाँ पर जो 10 kg का दाम दिया है 400 रुपये, ये क्या है, kg में है और क्वेश्चन है ग्राम में। तो सबसे पहले हम kg को ग्राम में बदल लेंगे। तो देखिए 1 kg बराबर कितना ग्राम होगा, तो 1 kg बराबर होता है 1000 ग्राम। 1 kg बराबर होता है 1000 ग्राम और यहाँ पर 1000 ग्राम का दाम है 40 रुपये। तो इसके बाद देखिए, इसके बाद हम इसमें 100 ग्राम का दाम निकाल लेंगे। और 100 ग्राम का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, 0 को काटेंगे तो 100 ग्राम हो जाएगा, 0 को इधर काटे हैं तो इधर भी काटना पड़ेगा, तो यहाँ पर 0 को काटेंगे तो क्या आ जाएगा 4 रुपये। तो देखिए यहाँ पर 100 ग्राम का दाम कितना आ गया, तो 100 ग्राम का दाम आ गया है 4 रुपये। तो 200 ग्राम का दाम कितना होगा, तो यहाँ पर लिखेंगे 200 ग्राम का दाम हो जाएगा चार दूना आठ रुपये। 100 ग्राम का दाम है 4 रुपये, तो 200 ग्राम का हो जाएगा 8 रुपये। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। इसके बाद यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है, 5 kg चावल का दाम 175 रुपये है तो 300 ग्राम चावल का दाम कितना होगा। यहाँ पर 5 kg चावल का दाम दिया है 175 रुपये और हमें निकालना है कि 300 ग्राम चावल का दाम कितना रुपये होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर 5 kg चावल का दाम दिया हुआ है, कितना रुपये है, तो 5 kg चावल का दाम है एक सौ पचहत्तर रुपये। तो इसको हम लिख लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर 300 ग्राम चावल का दाम निकालना है, तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक के जी चावल का दाम निकालेंगे और एक के जी निकालेंगे तो यहाँ पर लिख लेंगे एक के जी बराबर एक के जी का दाम निकालने के लिए यहाँ पर 175 में हम 5 से भाग कर देंगे। तो ऊपर में लिखेंगे 175 और नीचे में लिखेंगे 5। अब इसे हम काट लेंगे तो 5 से एक बार में कटेगा और ये 5 से 35 बार में कट जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एक के जी का दाम आ गया है पैंतीस रुपये। एक के जी का दाम कितना आ गया तो पैंतीस रुपये। और देखिए यहाँ पर जो चावल का दाम दिया है ये क्या है, केजी में दिया गया है और हमें क्या करना है, ग्राम में निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, केजी को ग्राम में बदल लेंगे। तो देखिए एक केजी बराबर कितना ग्राम होता है, तो एक केजी बराबर होता है एक हज़ार ग्राम। और एक हज़ार ग्राम का दाम कितना है, तो एक हज़ार ग्राम का दाम है पैंतीस रुपये। तो इसको हम क्या करेंगे, लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पर एक हज़ार ग्राम का दाम दिया है पैंतीस रुपये। तो इसमें सबसे पहले हम सौ ग्राम का दाम निकालेंगे और सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर एक अंक को काटेंगे तो ये हो जाएगा सौ ग्राम और इसमें क्या करेंगे, पीछे से एक अंक के बाद दशमलव लगा देंगे। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर एक सौ ग्राम का दाम कितना आ गया, तो एक सौ ग्राम का दाम आ गया तीन दशमलव पाँच रुपये। और हमें क्या करना है, तीन सौ ग्राम चावल का दाम निकालना है। तो यहाँ पर लिखेंगे तीन सौ ग्राम और तीन सौ ग्राम का दाम निकालने के लिए तीन दशमलव पाँच में हम क्या करेंगे, तीन से गुना कर देंगे। ये है सौ ग्राम का दाम और तीन सौ ग्राम का दाम निकालना है, इसलिए हम क्या करेंगे, तीन से गुना कर देंगे। तो तीन से गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दस दशमलव पाँच रुपये, यानी कि दस रुपये पचास पैसे ये हो जाएगा तीन सौ ग्राम चावल का दाम। तो यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।